नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर जीते इंत्र पांडे है और मैं उत्राखर्ण मुक्तु विश्व द्याले में असिस्टेंट प्रोफिसर की रूप में कारिया रहा हूँ आज हम चर्चा करेंगे बेसिक कम्प्यूटर और्गनाइजिशन एंड डिजाइन के बारे में सबसे पहले हम एक basic computer को introduce करेंगे और हम देखेंगे कि किस प्रकार हम registered transfer language की मदद से basic operations को perform कर सकते हैं किसी computer के organization को हम तीन बातों से समझा सकते हैं पहला उसके internal registers, timing और control unit और तीसरा set of instructions जो कि वो इस्तिमाल करता है digital system के internal organization को हम define कर सकते हैं sequence of micro operation जो कि वो अपने register में store जो data है उन पर perform कर सकता है किसी भी general purpose digital computer या कोई भी general purpose digital computer बहुत सारे micro operations को execute करने में सक्षन हैं इसके अलावा computer को ये भी instruct किया जा सकता है कि इन micro operations को किस sequence में perform किया जाए जिसे हम program के माध्यम से computer को बता सकते हैं कि process किस sequence में execute हो तो सबसे पहले हम एक program को define करते हैं program क्या होता है program sequence of micro instructions होते हैं जो कि computer को ये बताते हैं कि क्या operation perform करना है किस data पर करना है और किस sequence में करना है register में store जो data है उसकी जो हम processing करते हैं उसे हम दो तरीके से बदल सकते हैं पहला हम same program में data की value बदलने या फिर same data के लिए नया program लिख सकते हैं आई अब हम जानते हैं कि instruction क्या होता है instruction एक ऐसा binary code होता है जो ये specify करता है कि micro operations का sequence क्या होगा तो ये जो instructions है और जो data है ये दोनों ही memory में stored रहते हैं जब भी computer किसी specific instruction को execute करना चाहता है तो पहले उस instruction को वो read करता है read करने के लिए वो किसी specific control register जिसे कि हम accumulator कह सकते हैं वहाँ पहले उस instruction को लाता है फिर वो इस instruction को interpret करता है और साथ में फिर उसको execute करता है sequence of micro operations को issue करने के बाद यानि किसी भी instruction को execute करने के लिए जो control unit है वो sequence of micro instructions execute करती है आई ये इस बात को हम समझते हैं calculator के उधारण के माध्यम से जैसे कि हम एक calculator है calculator में बहुत सारे operations perform कर सकता है calculator जैसे addition, subtraction, division, multiplication तो ये जित्ते भी operation वो uniquely perform कर सकता है ये हुए उसका instruction set अब आप वो instruction तो है उसके पास यानि कि उस addition, multiplication, subtraction या division को perform करने के लिए जो भी circuitry है, वो उसके पास है लेकिन जो user है वो बताता है कि किस समय पर कौन सा instruction execute करना है या फिर वो किस sequence में करना है इसके अलावा अलग-अलग तरह के calculator होते हैं वैसे ही अलग-अलग तरह के computer होते हैं और हर computer के अलग तरह के instruction sets होते हैं जैसे हमने एक basic calculator देखा तो basic calculator में mathematics के सारे arithmetic सारे operations होते हैं जबकि जो scientific calculator होता है उसमें उसका instructions, instruction set और ज़्यादा होता है यानि कि वो board और exponential, log इस तरह के operations को भी perform कर सकता है तो जिस तरह के से दो अलग-अलग तरह के calculator अलग-अलग तरह के operations को perform कर सकते हैं तो यानि कि वो इसका instruction set हुआ इसली प्रकार computer के भी अलग-अलग instruction sets होते हैं जैसा कि हम पहले बता चुके हैं instruction code group of bits होती है जो कि computer को बताती है कि क्या operation perform करना है जैसे ये example है 16 bit instruction code का जिसमें 0 से लेकर 15 तक bit है तो ये instruction code दो पार्ट में divided रहता है पहला पार्ट है op code दूसरा है address op code पार्ट ये बताता है कि कौन सा operation code execute करना है और ये address पार्ट या तो operand बताता है यानि कि जिस data पे आपको operation perform करने है या फिर memory में उस operand या data की location को specify करता है जैसे कि इस example में ये 16 bit instruction code है दो पार्ट में डिवाइड है op code और address op code यहाँ 4 bit का है यानि कि binary bits है तो 2 raise to power 4 यानि 16 unique combinations ये बता सकता है 00000001 0010 इस तरह के से ये all 1 111 तक 16 combination है इन op code को पढ़के computer ये पता लगा सकता है कि ये instruction कौन सा operation perform करने को कह रहा है ये जो 16 combinations है ये इसके instruction set है यानि कि इन्हे instruction को ये computer perform कर सकता है से ज़्यादा नहीं कर सकता तो किसी भी specific instruction में ये op code के combination को पढ़के control unit ये पता लगा सकती है कि कौन सा operation perform करना है और ये 12 bit 0211 तक ये बता सकती है कि ये operand यानि कि जिस data पर operation perform करना है उसका memory में location कहा है यहाँ पर ये आप example देखिए ये एक memory है 4096 cross 16 4096 का मतलब हुआ यहाँ पर 4096 locations है इसमें और इस 16 का मतलब हुआ हर location 16 bit का एक data को hold कर सकती है तो यहाँ पर चूंकि ये 12 bits हैं address की तो यहाँ पर 2 raised to power 12 यहाँ यह इस्रक्शन 4096 unique location को point कर सकता है ठीक है जैसे कि आपने कभी देखा होगा कि जब हम किसी प्रोसेसर को खरीटते हैं या कोई computer खरीटते हैं तो बताता है कि यह कितने GB RAM तक को support कर रहा है या निए 4 GB लिखा है तो 4 GB तक को ही support करेगा उसमें अगर आप 6 GB RAM add कर दें जो computer या प्रोसेसर 4 GB RAM को support करता है तो वो 2 GB RAM extra जो है 4 GB से उपर वो unused ही रहेगी ऐसा क्यों? क्योंकि उस computer के instruction set में जो address part है वो सरफ उतने ही 4 GB locations को ही uniquely specify कर सकता है उससे आगे के locations को specify नहीं कर पाएगा तो यहीं इसका limitation होता है इसलिए जब आप किसी processor या computer को खरीदते हैं तो आपको पहले ही बता देता है कि वो कितने GB RAM को या memory को support कर सकता है तो आईए हम अपने example में दुबारा lot के आते हैं यह op code यानि कि operation code 4 bits का है तो 4 bits की 16 unique combination हुए जैसे 0000 यहाँ पर subsection है 0001 यहाँ पर addition है इस तरीके से यहाँ पर 16 operations होंगे ऐसे ही यहाँ पर 000, 12 zeros, 11 zeros followed by one यह इस तरीके से unique 4096 locations है यह जो memory है यह basically दो पार्ट में divided है एक instruction इस instruction portion में program store होता है और यह दूसरे वाले operand में data store होता है data कौन सा data जिस पर operation perform कर दे है तो यह कोई instruction decode कैसे होता है जब भी यह memory में कोई program को अब execute करते हैं यह instruction processor register में जाते हैं processor register जैसे कि यहाँ पर accumulator है यहाँ पर गये तो computer जो इसका control unit है वो इस instruction को decode करता है decode में वो देखता है कि शुरू की चार बिट जो है यह क्या कह रही है कौन सा operation perform करने को कह रही है और किस operand पर वो operation perform करना है तो जब यह operation code के वो पढ़ता है तो माना 0000 इलखा है यहाँ पर तो यहाँ पर माना कि subtraction करना है तो subtraction करने के लिए जिस circuit को enable करना है micro operations को perform करने के लिए control unit उन circuits को enable करने के लिए control signal भेशता है तो instruction computer को ना सरफ यह बताता है कि क्या operation perform करना है बट यह भी बताता है किस operand पर करना है यानि कि वो data जिस पर वो operation perform करना है वो memory में किस location पर store है और इसके साथ साथ instruction यह भी computer को बताता है कि वो operation को perform करने के बाद result कहां पर store करना है आईए अब हम stored program organization के बारे में बात करते हैं यह simplest तरीका है computer को organize करने का जिसमें एक processor register होता है जिसे हम accumulator कहते हैं यहाँ पर है यह processor register accumulator इस example में हमने एक 16 bit का instruction code लिया है जो कि दो part में divide है operation code और address part तो जो opcode है वो 4 bit का है यानि कि 16 different instructions को यह point कर सकता है कि कौन सा operation perform करना है तो यह इसका instruction set हो गया और यह 12 addresses memory में 4096 different locations को point कर सकते हैं और यह बता सकते हैं कि जिस data पे मुझे operation perform करना है वो data memory में किस location पे stored है तो जब भी computer किसी program को या किसी instruction को execute करता है तो यह instruction memory से उटकर इस processor register में आता है जहां यह decode होता है decode होता है यानि कि यहाँ पर control unit इसके opcode को पड़ती है यानि operation code कि कौन सा operation मुझे perform करना है और किस data पे करता है लेकिन कुछ instructions ऐसे होते हैं जिस पे आपको इस address part का कोई significance नहीं होता जैसे कि complement AC यानि कि accumulator की जो content है इस वक्त 16 bit के उन्हें complement कर दो तो instruction ही बता दे रहा है और operation ही बता दे रहा है कि operand की location क्या है instruction अगर instruction है complement AC यानि complement करो accumulator के content को ये instruction ही बता दे रहा है कि जो हमारा operand है वो accumulator में stored है तो ऐसे instructions में आपको इस address part की जरुवत नहीं पड़ती ऐसे और भी कई instructions हैं जिसमें address की जरुवत नहीं पड़ती जैसे कि हम बात करते हैं clear AC यानि accumulator के content को clear कर दो increment AC यानि कि जो accumulator के content है उसे increment कर दो और भी कई साल ऐसे भी instructions होते हैं जिसमें ये instruction code ये address part instruction code का address part operand का address को specify नहीं करता जबकि वो यहाँ पर operand को ही store करता है इसका मतलब जो operation perform करना है जिस data पर वो data ही यहाँ पर stored है ना कि उसका address तो इस mode को हम immediate mode कहते हैं इसी प्रकार दूसरा mode है direct mode direct mode में ये जो address part है ये memory में उस location का address बताता है 12 bit का address जहाँ पर वो operand यानि कि data stored है इसी तरीके से एक mode है indirect mode indirect mode में ये जो address part है memory के उस location का address store करता है जो की जहाँ पर operand का actual address store किया जाता है चलिए इसको हमें example के माधिम से समझते हैं जैसे ये direct addressing में हमने देखा कि ये जो address part है ये memory में उस location का address store कर रहा है जहाँ पर operand यानि कि जिस data पर हमाई operation perform करना है उसका address है और indirect address में ये जो address part है उस location का address specify कर रहा है जहाँ पर operand का address stored है लेकिन अब ये पता कैसे लगे कि ये direct mode है कि indirect mode है तो इस instruction code में जैसे 16 bit का ये instruction code है ये 12 bits हमने address के लिए reserve कर दी ये 3 bit 12, 13, 14 हमने operation code के लिए reserve कर दी और ये 15 bit हमने mode selection के लिए store कर दी अब यहाँ पर चूकि 3 ही bit है अब code की तो 2 raised to power 3 यानि की सिर्फ 8 micro operations को ये specify कर सकता है ये 15 bit चूकि i यानि mode selection bit है अगर ये bit 0 है तो ये direct mode है और ये अगर 1 है तो ये indirect mode है अगर एक example के माद्ध हमसे अब इसको समझते हैं direct addressing के example में ये instruction code है जब ये instruction execute हुआ तो execute होने के लिए accumulator में गया accumulator में ये decode हुआ computer ने control unit ने पढ़ा इसका opcode को पढ़ा opcode में ये 3 bit है ये opcode bit जो भी ये combination था ये add था यानि कि उसको पता लग गया इन bits को पढ़ने के बाद कि यहाँ addition करना है फिर इसने 15th bit पढ़ी जो कि mode बताती है ये 0 है यानि कि ये direct addressing है direct addressing का मतलब हुआ ये जो आपका address part है ये memory में operand का address बता रहा है तो यानि कि ये memory location है 257 तो memory में sorry 457 तो memory की 457th location में गया और यहाँ पे जो भी operand है उस पे addition perform कर दिया addition के लिए आपको दो number चाहिए होते हैं तो एक number हमें जूम करते हैं कि accumulator में पहले से है ये accumulator के content को location memory की location number 457 पे जो data है उसके साथ add कर दिया और जो result आया वो a kilometer में ही store रहा अब हम बात करते हैं indirect addressing की indirect addressing में ये instruction जब execute होने गया control input ने देखा opcode, opcode से पता लग गया कि addition करना है और ये 15 bit पड़ी जो की mode selection bit है ये 1 है इसका मतलब ये indirect mode में ये address है तो इसमें यहाँ पे address बात देखा 300 तो ये memory की 300 location पर गया यहां 1350 लिखा है तो ये 1350 जो है ये इसका operand या data नहीं है जिस पर operation perform करना है ये again memory की इस location को specify कर रहा है जहाँ पे operand stored है तो operand यहाँ पे 1350 location पर stored है तो ये addition का पहला operand accumulator में पहले से है दूसरा यहाँ पे इस location को indirect addressing mode में 1350 पर है इन दोनों को add किया और result accumulator में store कर दिया तो इस तरही के से हम immediate, direct और indirect addressing mode के बारे में जाना अब आप सुचेंगे ये प्रस्ट पूछ सकते हैं कि accumulator में आपने कहा कि एक operand पहले से ही stored है तो यह accumulator में आया कैसे तो जैसे कि मैंने आपको बताए instruction set में कोई ऐसा instruction हो सकता है जिसने पहले memory के content को accumulator में store कर दिया हो move to accumulator नाम का कोई हो सकता है instruction हो जिसके माध्यम से memory में जो data है पहला data elements को आपने accumulator में store कर दिया हो कर दिया हो